तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए फिरॉमनल गुरुजी को साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेश टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हैलो और वेलकम फ्रेंट्स यो वचिंग फिनॉमनल गुरुजी चैनल दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हीटिंग इशू के बारे में कि अपडेट के बाद हीटिंग इशू कितना आपको कम देखने को मिला है तो दोस्तों बहुत से लोगों को हीटिंग इशू आ रहा है अभी भी अपडेट के बाद और कुछ लोगों को इसमें कम देखने को मिला है और यहाँ पर हीटिंग इशू को किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर दो बाते निकल के आती हैं पहला तो यह प्रोसेसर जो है लगातार हीटिंग इशू इसमें बना हुआ है य यानि कि हो सकता है कि यह प्रोसेसर में हीटिंग हो यानि कि यह प्रोसेसर जो है ज्यादा हीट करता है इसकी वज़े से सारे जो अपने सर्विस है वो यहाँ पर हैंग हो जाती है तो इस तरीके से आप हीटिंग इशू को यहाँ ठीक नहीं कर पा रहे हैं और इसके अलाव पर simply आपके पास एक ही option बसता है कि आप यहाँ पर जाएं simply search पर जाएं और इसकी यह जो process है हमने आपको और भी पहले बताई थी अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप देख सकते हैं simply यहाँ पर आपको लिखना है contact us जैसे ही आप यहाँ लिखेंगे contact us तो यहाँ आपको एक option मिलेगा accessibility के अंदर तो simply आप इस पर click करेंगे click करने के बाद यहाँ पर एक form छोटा सा open हो जाएगा इस form को जो है आपको fill करना है और यहाँ पर जितनी जादा request generate होगी यहाँ पर Samsung को यह पता लगेगा कि किस तरीकी की problem लोग face कर रहे हैं तो simply आपको यहाँ प पटाफट से जो है ठीक कर दीजे और बहुत से लोगों को ऐसी problem आ रही है कि उनका mobile जो है काफी ज्यादा हीट हो जाता है तो simply आपर हम आपको बता दे तो देख सकते हैं इस तरीके का आपको यहाँ पर option मिलता है simply आप error report पर click करेंगे और यहाँ पर आपको describe करना है जो भ पर पहुंच जाएगी Samsung developer के पास और जल्दी यह जो problem है solve कर दी जाएगी हो सकता है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा time लग जाए लेकिन यह जरूर से जो problem है solve होगी क्योंकि काफी major bug बताये जा रहा है क्योंकि बाकी bug तो आप देख सकते हैं लेकिन यह heating issue वाला problem होने से यह तरीके से आप यहाँ पर request दीजिए जिससे ज्यादा से ज्यादा request पहुंचे और आपको जल्दी से आपकी प्रॉब्लम है वो solve हो पाए उमीद करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफी helpful रहेगा ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो दिखने के लिए चैनल को सब कर दो